कथा से जो सबसे पहला पाठ हम सीखते हैं वो है सबके मतों का सम्मान। हमने ये कहानी अपने तरीके से सुनाई क्योंकि हमें अपने ही तरीके से सुनानी चाहिए थी। जब महर्षि वाल्मीकि ये कथा लिखते हैं साढ़े सात हज़ार वर्ष पहले तो उनका अपना तरीका है। उसके बाद हज़ारों वर्षों बाद बाबा तुलसीदास के हाथों में लेखनी आई। बाबा तुलसीदास ने उस कथा को अपने तरीके से, उसको पहले तो अपने अंदर आत्मसात किया और फिर अपने तरीके से सुनाई वो कहानी। उन्होंने महर्षि वाल्मीकि की तरह नहीं सुनाई। फिर हमने देखा आदरणीय श्री रामानंद सागर की रामायण, बहुत भव्य, बहुत ही अद्भुत रामायण, वो हमें देखने को मिली। जब ओम राउत ने ये फ़िल्म बनाई और मैं इस फ़िल्म से जुड़ा तो हमारे पास भी अपना एक तरीका था बात कहने का। तो हम उस तरीके से बात कहना चाह रहे थे। हमारे साथ जो सबसे बड़ी चीज़ थी वो थी संप्रेषणीयता, कम्युनिकेशन, क्योंकि हम ये तो जानते थे कि ये देश राम के मूल्यों पर, राम के सिद्धांतों पर चलने वाला है। यहाँ किसी को राम बताने की ज़रूरत नहीं है, सब राम जानते हैं। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि जो नई पीढ़ी है, ये नए बच्चे कैप्टन अमेरिका और थॉर और मार्वल और डीसी के यूनिवर्स में पल बढ़ रहे हैं। ये राम की कथाएँ नहीं सुनते। और अगर मैं ईमानदारी से कहूँ, दिल पे हाथ रख के कहूँ, तो कितने बच्चे हैं जो YouTube पे अपने खाली टाइम में लगा के रामानंद सागर जी की रामायण देखते हैं? आप पाएँगे शून्य नहीं देखते बच्चे। मैं और आप देखते हैं। मुझे आज भी देखनी है। अगर मैं घर जाऊँ, मेरे पास आधे घंटे हो तो मैं एक एपिसोड देख डालता हूँ बैठ के। लेकिन मेरे बारह साल का बेटा ये नहीं करता है। तो जो लक्ष्य था वो बस इतना ही था कि श्री राम की कहानी जो इतने बड़े नायक हैं हमारे, उनसे बड़ा नायक क्या कोई हो सकता है? क्या कल्पना भी कर सकते हैं आप उससे बड़ा नायक आने की? वो नायक लोगों तक पहुँचे, ये जाने कि सिर्फ़ सुपरमैन हवा में नहीं उड़ता था, हमारे बजरंग बली उससे बहुत पहले उड़ते थे, सौ योजन का समुद्र पार कर जाते थे। हमारे बजरंग बली सिर्फ़ हल्क ऐसा नहीं था कि जो बड़ी बड़ी चीज़ें मारे और मुक्का और पहाड़ टूट जाएँ, हमारे बजरंग बली द्रोणागिरी पर्वत उठा के उड़ जाते थे। ये सब हम लोगों को बताना चाहते थे। इतना सा ही लक्ष्य था कि हम नए हीरोज दे पाएँ, असली हीरोज, सनातन के जो हीरोज हैं, सनातन के नायक हैं, वो हम बच्चों को दे पाएँ। ये हमारी यात्रा थी, ये हमारी कोशिश थी।
वो कह रहे हैं, जो लोग विरोध कर रहे हैं वो बोल रहे हैं आपने सिनेमैटिक लिबर्टी के नाम पे जो डायलॉग्स में जो एतराज कर रहे हैं वो आपने उसको इम्प्रूव नहीं किया, उसके साथ छेड़छाड़ कर दी।
देखिए, पहली चीज तो ये कि पहले दिन से जब मैं पहली बार मीडिया के सामने आया था इस फ़िल्म को लेकर, तब से मैंने एक चीज कही थी कि ये वन वे ट्रैफ़िक नहीं है, टू वे ट्रैफ़िक है। हम उन फ़िल्म मेकर्स में हैं जो आपकी बात सुनेंगे। इस देश में और कोई फ़िल्म निर्माता ये दावा नहीं कर सकता कि उसने कोई भी संशोधन लोगों के कहने पे अपनी फ़िल्म में किया हो। हम पहले दिन से सुन रहे हैं, वादा किया, हमने सुना। आपने देखा, टीजर आपने देखा था, और टीजर के बाद जब पहला ट्रेलर आया, पहले ट्रेलर पे तो हम सबने देखा था कि डायलॉग्स पे तो आर्टिकल लिखे गए बड़े बड़े डायलॉग पे तो बड़ी बड़ी news चली, जब वो भगवान श्री राम बोलते हैं कि हम अपने जन्म से नहीं कर्म से छोटे या बड़े होते हैं। जब भगवान श्री राम कहते हैं कि आज मेरे लिए मत लड़ना, उस दिन के लिए लड़ना जब हज़ारों साल बाद तुम्हारी कहानियाँ सुनाकर माएँ बेटों को बड़ा करेंगी।
उस दिन के लिए लड़ना जब भारतवर्ष की किसी बेटी पर हाथ डालने से पहले दुराचारी तुम्हारा पौरुष याद करके थर्रा उठेगा। उस दिन के लिए लड़ना जब इतिहास में तुम्हारा नाम पढ़कर सम्मान से सर झुक जाएँगे। मर्यादा के लिए लड़ना। लड़ोगे तो आगे बढ़ो और गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय का भगवा ध्वज। ये सब डायलॉग्स इसी फ़िल्म के हैं, मैं कहीं बाहर से नहीं बोल रहा हूँ। जब माँ सीता अशोक वाटिका में है और रावण उनके ऊपर लगातार दबाव बना रहा है कि तुम इस यातना भरे जीवन से मुक्त होने के लिए सोने की लंका में चलो, मेरी पत्नी बन जाओ, मेरी रानी बन जाओ। और वहाँ माँ सीता कहती हैं उसकी आँखों में आँखें डाल के कि रावण, तेरी लंका में अभी इतना सोना नहीं है कि जानकी का प्रेम खरीद सके। ये सब इसी फ़िल्म का हिस्सा है, ये सब इसी फ़िल्म के संवाद हैं। तो इन संवादों पर अगर आपने तालियाँ बजाई, अगर आपको लगा कि Manoj Muntashir की लेखनी से निकले ये संवाद आपके राम के चरित्र को और आपकी माँ सीता के सतीत्व को सही तरीके से प्रतिपादित कर रहे हैं, सही तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं, तो पहले तो इतने के लिए मेरी प्रशंसा होनी चाहिए कि मैंने बहुत अच्छा किया। फिर जहाँ आपको यह लगता है कि नहीं भाई, बजरंगबली के पाँच संवादों पे पूरी कहानी है, चार साढ़े चार हजार लाइनें मैंने गिनी तो नहीं है, पर लगभग इतनी लाइनों के संवाद पिक्चर में है, उसमें से अगर पाँच पे ऐतराज है आपको, तो ये पाँच का ऐतराज मैं शिरोधारी करता हूँ। मैं इतने अहंकार में नहीं हूँ, मैं ब्रह्मा नहीं हूँ कि मैंने कलम उठाई, लेखनी से जो लिख दिया वही विधि हो गई। अरे बिल्कुल नहीं, मैं राम तत्व को समझने का प्रयास कर रहा हूँ, मैं बजरंग बली को समझने का प्रयास कर रहा हूँ। मुझे ऐसे दिखे, मुझे लगा बड़ी चंचलता थी उनके अंदर, मुझे लगा वो राम नहीं थे, वो बजरंग बली थे, राम भक्त थे। तो वो ह्यूमर लेके आते हैं रामकथा में, वो उसको बहुत रोचक बनाते हैं। उनके अंदर पर्वतों जैसा बल है, उनके अंदर हजारों अश्वों का वेग है, बल बुद्धि विद्या के देवता हैं। ऐसा नहीं कि उनकी कोई बुद्धि कम है, लेकिन इसके बावजूद जब वो बातें करते हैं बड़ी सरलता से बात करते हैं, बड़े सहजता से बात करते हैं, बड़ी निश्चलता से बात करते हैं, बालक स्वभाव है उनका। जब आप रामानंद सागर जी की भी रामायण देखें तो जब वो खड़े हुए हैं राम रावण के दरबार में और उनसे पूछते हैं, पूछता है रावण की तूने ये उत्पात क्यों मचाया, पूरी मेरी वाटिका उजाड़ दी अशोक वाटिका। तो कहते नहीं, मुझे तो भूख लगी थी और मैं सौ योजन का समुद्र पार करके आया था, भूख लगी थी, मुझे फल दिखे, मैंने खा लिए और फल खाने में टूट टाट गया सब कुछ। ये देख रहे हैं आप, क्या ऐसा भगवान श्री राम बोलेंगे? भगवान श्री राम जो बोलेंगे दार्शनिकता से बोलेंगे। तो मेरी मेरी फ़िल्म में भी
ये बात सही है, आपने सहज बनाया उसे आज के दौर के हिसाब से बनाने मगर जिनकी जन भावना आहत हुई है वो भी आपके अपने हैं। ऐसा नहीं कि जो विरोध करने के लिए तैयार थे, ये तो आपके सपोर्टर होते, उसी में से 10-20 परसेंट जो लोग विरोध कर रहे हैं उनकी जनभावना का आदर करते हुए आपकी कंपनी जो प्रोड्यूसर है टी सीरीज़, उन्होंने भी एक बयान जारी किया है, शायद आप कुछ बदलाव करने वाले हैं कोई डायलॉग्स में।
वो बयान सबसे पहले मेरी तरफ़ से आया।
हाँ, आपका ट्वीट आया, उसके बाद टी सीरीज़ का भी एक बयान आया, तो इसको सम्मान करते हुए कुछ आप इसमें बदलाव करने वाले हैं?
जी जी तो जी बिल्कुल पाँच डायलॉग पे आपत्ति है, मैं पाँचों बदल रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट।
ये नहीं कि आधा अधूरा, मैं अपने संवादों के पक्ष में अनगिनत तर्क दे सकता हूँ, लेकिन मेरे तर्क देने से आपकी पीड़ा कम नहीं होगी। अगर आपको कुछ दुखा है, अगर आप आहत हुए हैं, आपका आहत होना मेरे लिए बड़ी बात है। मेरा अहंकार एक लेखक के तौर पे कि मैंने तो भाई लिख दिया, ये बहुत छोटी बातें हैं। इन छोटी बातों में मैं नहीं फंसता। मैं समझता हूँ फिल्म लोगों के लिए बनाई जाती है, लोगों को पसंद आई तो अच्छी बात है, और अगर लोगों को कुछ अंश, कुछ पार्ट नहीं पसंद आया तो हमारा कर्तव्य है कि हम उसमें परिवर्तन कर पाएं तो करें। कभी-कभी संभव नहीं होता, लेकिन मैं इस बात को, ये बहुत अच्छी बात है कि मेरे डायरेक्टर ओम राउत, मेरे प्रोड्यूसर श्री भूषण कुमार, ये एक लॉजिस्टिकल नाइटमेयर है कि जो पिक्चर लगभग दस हज़ार थिएटर्स में रिलीज हो चुकी हो, अब उसमें कुछ संवाद बदले जाएं, ये फैसला हर कोई नहीं ले सकता, वही ले सकता है जो जनता का सम्मान करता है, जो सनातन का सम्मान करता है। और इसीलिए हम वो डायलॉग्स बदल रहे हैं। बहुत जल्द मुझे लगता है कि लॉजिस्टिकली सब क्लियर होने के बाद अगले दो से तीन दिनों में ये डायलॉग्स थिएटर में होंगे।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए न्यूज़ 24।